नमस्कार, thinQ360 में आपका स्वागत है। मैं हूं लोकेंद्र किलानौत। rajasthan के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत दिल्ली में हैं और उनके दिल्ली पहुंचते ही पार्टी आ चुकी है पूरी तरह से इलेक्शन मोड में। आज सह प्रभारियों की rajasthan कांग्रेस में कांग्रेस पार्टी ने घोषणा की है। इसका मतलब है कि संगठन अब एक्टिव हो चुका है और 2023 का जो विधानसभा चुनाव है उसके लिए पार्टी पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। आने वाले दिनों में और भी बड़े फैसले देखे जा सकते हैं। राजस्थान पीसीसी चीफ गोविन्द सिंह डोटासरा का भी एक बड़ा बयान आया है कि 9 लाख कार्यकर्ताओं को पार्टी में एडजस्ट किया जाएगा, यानी कि बूथ लेवल तक उन लोगों को नियुक्ति दी जाएगी। rajasthan में या तो मैच होता नहीं है और मैच होता है तो बड़ा सियापा हो जाता है। rajasthan में जो आईपीएल के मैच चल रहे हैं उनको लेकर भी अब रायता इतना फैल चुका है कि लगातार मीडिया में वो खबरें बनी हुई है। राजनीतिक विश्लेषक और वरिष्ठ पत्रकार प्रदीप बीदावत के साथ में इन तमाम मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। प्रदीप जी, स्वागत है आपका। कल आ, अशोक गहलोत ने दिल्ली के लिए उड़ान भरी, आज उसका आउटपुट निकला है, पार्टी आ गई है इलेक्शन मोड में।
धन्यवाद लोकेंद्र जी।
इस तरह से
देखो, अशोक गहलोत ने कल मीडिया के साथ दिल्ली में बात की है, डिनर कराया है और ये बताने की कोशिश की है कि मैं अब एक सेफ जोन में हूं और मीडिया अब वो करे जो उनकी ओर से उनकी कंपनी डिजाइंड बॉक्स पैरवी कर रही है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म जी।
डिजाइंड बॉक्स की ओर से निचले लेवल के कार्यकर्ताओं को कहा जा रहा है कि आप अशोक गहलोत के ट्वीट्स जो है उनको रीट्वीट कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, कहना पड़ रहा है उनको। खैर ये एक अपना मैकेनिज्म अलग तरीके से काम कर रहा है, लेकिन जो देखने वाली बात है वो है कि आज ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी ने एक सूची जारी की है, मध्य प्रदेश के लिए भी और rajasthan के लिए भी।
ठीक है। जी।
rajasthan में दो सह प्रभारी लगाए गए हैं, साथ ही रंधावा के जो सचिव हैं तरुण कुमार, उनको भी बदला गया है।
जी।
महासचिव को जो असिस्ट करते हैं वो एआईसीसी में सचिव के लेवल का पदाधिकारी होता है।
हम्म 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 जी।
तो कुल मिला के जो दो प्रभारी लगाए गए हैं, एक वीरेंद्र सिंह राठौड़ हैं जो कि मूलतः हरियाणा के रहने वाले हैं और पहली बार rajasthan में उनको परफॉर्म करने के लिए,
ठीक है। हम्म काम में लिया जाएगा, ठीक है। हम्म
दूसरे काजी निजामुद्दीन है जो पिछली जो 2018 का विधानसभा चुनाव था या उसके बाद लोकसभा का रहा तो उसमें वो सह प्रभारी थे।
जी।
दो लोग थे, एक थे विवेक बंसल।
जी।
विवेक बंसल ने जहां जहां पैरवी की वहां कांग्रेस बुरी तरह से सल्टी, रिकॉर्ड खराब रहा, लिहाजा विवेक बंसल को इस बार मौका नहीं दिया गया है।
हम्म जी, रिकॉर्ड खराब रहा है।
काजी निजामुद्दीन के पास ईस्ट rajasthan था खास करके, और rajasthan का एक वो हिस्सा था जहां कांग्रेस अच्छा प्रदर्शन करने में कामयाब रही।
जी।
काजी निजामुद्दीन को सचिन पायलट का समर्थक माना जाता रहा।
जी।
ऐसे में पार्टी ने साफ मैसेज दिया है कि विधानसभा चुनाव में हम आपको फ्री हैंड तो नहीं छोड़ने वाले, नजर रखेंगे।
हम्म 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 हम्म
सचिन पायलट किस दिशा में जाते हैं, क्या निर्णय होता है वो बात अलग है, लेकिन काजी निजामुद्दीन को लगा के अशोक गहलोत का जो खेमा है उसको बिल्कुल फ्री हैंड पार्टी नहीं छोड़ रही।
हम्म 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 ठीक बात है।
और दूसरे वीरेंद्र सिंह राठौड़ के लिए मुझे लगता है नया है rajasthan, लेकिन उनको पश्चिमी rajasthan या वो उस इलाके में काम करने का मौका मिल सकता है।
हम्म। हम्म। ठीक बात है।
अब देखने वाली बात यह है कि पुराने जो विवेक बंसल थे, जिन पे कई तरह के आरोप रहे, राष्ट्रीय स्तर के सचिव थे वो, हालांकि वो अपना ही चुनाव नहीं जीत पाए अलीगढ़ से, वो बात अलग है।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
और मैं उस समय जालोर में था, तो जालोर में कुछ टिकटों को लेके सीधा सीधा उन पर जो एक पूर्व विधायक रहे हैं रामलाल मेघवाल, उन्होंने इस तरह के आरोप लगाए जो आ, कैमरे पे बोलना भी ठीक नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। ठीक बात है।
तो आ, कांग्रेस ने इस बार, हाँ, कांग्रेस ने इस बार एक बड़ा बदलाव किया है कि विवेक बंसल को rajasthan इस बार वापस नहीं भेजा है।
पब्लिक है ये सब जानती है। हम्म हम्म।
चूंकि यूपी में कांग्रेस सलट चुकी है, तो विवेक बंसल कभी विधायक हुआ करते थे यूपी में, इस बार अपने ही परफॉर्मेंस से हो सकता है कि उन्होंने कुछ ऐसी चीजें कर ली हों जो आला कमान के दायरे में नहीं।
हम्म। काजी निजामुद्दीन की जो नियुक्ति है उसको आप किस तरह से देखते हैं कि सचिन पायलट के खेमे से वो माने जाते रहे हैं लंबे टाइम?
मैं सचिन पायलट के खेमे से नहीं कह सकता, वो एक ऐसे पदाधिकारी रहे हैं जो उन इलाकों में सक्रिय रहे हैं जहां सचिन पायलट का प्रभाव है।
जी जी। हम्म। जी।
तो इसको आप दोनों तरीके से देख सकते हैं कि आला कमान जो है, अगर सचिन पायलट साथ रहते हैं तो एक अच्छी बॉन्डिंग पहले से है, नहीं रहते हैं तो उनके पास कम से कम एक ऐसा आदमी है जो संगठन को, व्यवस्था को और पिछले चुनाव को कम से कम पार्टी की नजर से, पार्टी के लिए जानता है और पार्टी के द्वारा उसको आगे ले जा सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो काजी की जो नियुक्ति है वो इस तरीके से देखी जा सकती है कि पार्टी ने एक बैलेंस करने की कोशिश की है।
हम्म।
दूसरा आप ये देखिए कि हरियाणा वाली जो नियुक्ति है उसमें रणदीप सुरजेवाला जो यहां से rajasthan से राज्यसभा सांसद हैं, उनका एक बड़ा रोल माना जा सकता है।
हम्म हम्म। ठीक है। जी।
परंतु सुरजेवाला का खुद का रिजल्ट कोई ज्यादा ठीक नहीं रहा है जहां भी वो गए हैं।
ठीक है, ग्राउंड पर उनकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं रहती, लेकिन जब संगठन लेवल पर वो डिसीजन को बड़े स्तर पर प्रभावित करते हैं इसमें, वो वाली बात है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
rajasthan में भी जो पूरा घटनाक्रम लगातार होता है, रणदीप सुरजेवाला का एक बड़ा कैरेक्टर होता है। तो ये मान के चला जाना चाहिए कि जो आला कमान है उसने दोनों ही खेमों को, पायलट खेमा हो या फिर अशोक गहलोत खेमा हो, दोनों को ये संकेत दिए हैं कि हम्म हम्म।
आला कमान हमेशा बैलेंस बना के, चाहे कोई आला कमान हो, किसी एक को फ्री हैंड नहीं छोड़ता कि वो हमारे हाथ से निकल गया तो फिर पार्टी ही संकट में आती है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म।
तो बैलेंस हमेशा बना के चल चलता है।
हम्म। हम्म।
तो आला कमान की यहाँ भी यही कोशिश रही है। खड़गे के नाम पे जो आदेश आया है उसमें यह है कि दो धुरी, दो जो है व्यवस्थाएं, वो पैरेलल चले।
जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
एक
एक नया समीकरण चल रहा है कि जो कर्नाटक का चुनाव है वो सचिन पायलट के सियासी भविष्य को बहुत हद तक तय करेगा, क्योंकि कर्नाटक में जिस तरह से माहौल बन रहा है, एक जो हवा चल रही है कि कांग्रेस वहां मजबूत स्थिति में बताई जा रही है, एक अच्छी फाइट वहां पर देखी जा रही है।
जी बिल्कुल।
तो अब इस तरह की बातें चल रही हैं कि एक तो कर्नाटक चुनाव से पहले पार्टी डिस्टर्ब नहीं होना चाहती किसी भी तरीके से, और कर्नाटक इलेक्शन से जो रिजल्ट निकल कर आएगा वो सचिन पायलट का जो सियासी भविष्य है वो बहुत हद तक तय करेगा।
देखो, कांग्रेस में दो तीन चीजें देखी जाने वाली हैं। चुनाव फाइट का है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी।
वहां पे तीन जो बड़े दल हैं, भारतीय जनता पार्टी है जिसकी फिलहाल सरकार है, वहां से येदियुरप्पा अगर प्रत्याशी रहते हैं तो भाजपा के साथ लिंगायत वोट आते हैं।
हम्म हम्म।
इस बार लिंगायत किस और दिशा में जाएंगे वो अभी से कहा नहीं जा सकता।
ठीक बात है।
दूसरी कांग्रेस है जिसमें डी के शिवकुमार, सिद्धारमैया ये लोग हैं। दलित सीएम की बात करके डी के शिवकुमार ने एक कार्ड खेला है कि अगर खड़गे सीएम बनते हैं तो हम लोगों के लिए खुशी की बात होगी कि एक दलित को सीएम बनाया जाए। कांग्रेस एक मैसेज भी देना चाहती है कि वो क्या खड़गे को सीएम बना सकती है, लेकिन उसकी संभावनाएं नहीं है। ऐसे में कई वहां के और नेता भी रेस में आ गए जो दलित वर्ग से आते हैं।
ठीक बात है।
वहां सीएम बना के rajasthan में कांग्रेस एक बड़ा मैसेज दे सकती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में भी अभी rajasthan में किसी दलित को संगठन में कोई बड़ी जवाबदारी नहीं है।
ठीक जी।
आप ये देखिए, प्रतिपक्ष नेता के नाम पे जोगेश्वर गर्ग का नाम आया था, जो बड़े दलित नेता हैं, आरएसएस के रहे हैं, लेकिन भाजपा में एक अच्छा प्लेटफॉर्म फिलहाल तक दलित को नहीं दिया गया है।
अर्जुन मेघवाल को लेकर तमाम तरह की चर्चाएं की जाती
अर्जुन मेघवाल एक सांसद हैं, उसके अलावा उनको मैं संगठन की बात कर रहा हूं कि आप चेहरा कब बनाएंगे, तो कांग्रेस ये मैसेज देना चाहती है कि चाहती है तो वहां वो इस कार्ड पे जा सकती है।
जी।
लेकिन वहां जो सबसे बड़ी चुनौती है वो है एच डी देवगौड़ा। उनके बेटे एच डी कुमारस्वामी दो बार मुख्यमंत्री रह लिए, साल डेढ़ साल साल डेढ़ साल रहे हैं वो, लेकिन जेडीएस जनता दल सेकुलर जो है उसका बड़ा प्रभाव है।
ठीक है।
तो वोटर अगर जेडीएस में जाते हैं तो हमिंग कॉन्स्टिट्यूएंसी जैसी स्थिति वहां बन।
फिर हम जो बात कर रहे थे सचिन पायलट का जो सियासी भविष्य है वो कर्नाटक चुनाव से बहुत हद तक तय होगा। मुद्दा तो ये भी कि सचिन पायलट इतना वेट करेंगे, क्या वो कर्नाटक इलेक्शन के रिजल्ट तक का वेट करेंगे या उससे पहले अपने बारे में कोई फैसला लेंगे?
देखिए, कांग्रेस ये डेट्स हमेशा से देती रही है, तारीख पर तारीख।
हम्म। हम्म।
अगर पिक्चर में डायलॉग कहा है तो उसे एग्जीक्यूट कांग्रेस कर रही है सीधे तौर पे।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो अब कुछ कहना ठीक नहीं है क्योंकि क्या मूव रहेंगे ये उन पे डिपेंड करता है।
हम्म। हम्म।
सचिन पायलट धरने के बाद वो फिर आइसोलेशन में चले जाते हैं और अशोक गहलोत का जो खेमा है वो अपने काम करता रहता है।
हम्म।
उसी नाते आज डोटासरा ने घोषणा भी कर दी है कि हम नौ लाख प्रभारियों की
नौ लाख कार्यकर्ताओं को नीचे बूथ स्तर तक,
बूथ स्तर तक कार्यकर्ताओं को हम। अब यह है कि क्या कांग्रेस के पास वाकई नौ लाख समर्पित कार्यकर्ता है?
सवाल तो ये भी बड़ा है।
छप्पन हजार के आसपास बूथ rajasthan में बन रहे हैं विधानसभा चुनाव के लिए, पचास हजार से ऊपर ही हैं।
हम्म। जी।
तो आपके बूथ लेवल पे कमेटी बनेगी और उसमें अगर पांच सात पांच सात लोग होंगे कम से कम, तब जाके स्टेट लेवल के और ऐसे लोगों को मौका मिलेगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो आप केवल नाम मात्र का वो बनाएंगे, आप अगर पायलट खेमे के लोगों को लेंगे या नहीं लेंगे, क्योंकि जो फीडबैक लिया गया है उसमें जिस तरह से राजेंद्र गुड्डा गए, आपने देखा अंदर जाने से पहले फॉर्म में थे, फिर बाहर आए बड़े
हम्म। ऐसा चल रहा है कि शायद कोई सख्त नसीहत आला कमान ने मिली।
हाँ, तो वो जो फीडबैक वाला था उसका तो राज सामने आ गया, वो फीडबैक नहीं था।
जी।
वहां विधायकों को तीनों ही धुरी जो संगठन की, जिसमें सत्ता थी, जिसमें प्रभारी थे और जिसमें संगठन थे, तीनों ने कहा भैया तुम्हें टिकट नहीं मिलेगा, और ये बैठा आलाकमान, ये बैठा संगठन और ये बैठे सीएम।
ठीक है। हम्म।
और आपकी दुकान उठ रही है, आप कांग्रेस का भविष्य छोड़िए।
हाँ। हाँ।
तो ज्यादातर लोगों ने, इवन एक पूर्वी rajasthan से आने वाले एक विधायक ने तो कह दिया कि मैं चुनाव लड़ूंगा ही नहीं, बताइए आप।
हम्म। हम्म।
तो वो जो बड़े लेवल पे लोग कह भी रहे हैं कि डराया और धमकाया गया है, क्योंकि इनको फील्ड में काम करना है, लिहाजा कुछ ऐसा चल रहा है जो आप कार्यकर्ताओं की नियुक्ति कैसे करेंगे जब हालात ऐसे हैं तो।
ठीक बात है। हम्म। हम्म। सही बात है।
और कार्यकर्ताओं की नियुक्ति भी आप साढ़े चार साल बाद कर रहे हैं, वो छह महीने के लिए आपके लिए भूखा प्यासा दौड़ेगा या नहीं, दौड़ेगा तो किस ऊर्जा के साथ दौड़ेगा और दौड़ेगा तो क्यों दौड़ेगा।
हम्म। ठीक बात है, ठीक। हम्म। और उस समय भी क्यों दौड़ेगा? क्योंकि सचिन पायलट लंबे समय तक पीसीसी चीफ रहे हैं और कोई भी व्यक्ति, मैं सचिन पायलट की नहीं कह रहा, कोई भी लंबे टाइम तक जो पीसीसी चीफ रहता है तो आ, किसी भी नेता का सबसे पहला जो टारगेट होता है कि बूथ स्तर पर अपने कार्यकर्ता खड़े करना। तो ठीक है, govind singh dotasra पीसीसी चीफ है, लेकिन सचिन पायलट ने जो काम किया ग्राउंड पर या फिर बूथ लेवल तक उनके कार्यकर्ता है, तो वो एक बड़ा फैक्ट रहेगा कि जब सचिन पायलट को लेकर कांग्रेस का स्टैंड क्लियर नहीं है, ऐसे टाइम पे आप बूथ लेवल तक की बातें कर रहे हैं, बूथ लेवल तक कार्यकर्ताओं को एडजस्ट करने की बात कर रहे हैं।
वो हो सकता है आप जो कर्नाटक इलेक्शन वाली बात कर रहे हैं तो ये इलेक्शन के बाद ये करें, क्योंकि सभी जिलों में जिलाध्यक्षों की नियुक्तियां बाकी है।
जी। जी। हम्म।
अभी जो नई वर्तमान जिलाध्यक्ष के नाते वो सारे सचिन पायलट खेमे के लोग हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
प्रताप सिंह खाचरियावास जयपुर में देख लीजिए, आप पाली में देख लीजिए, जालोर में देख लीजिए समरजीत सिंह है।
ठीक बात है। हम्म, हम्म।
इस तरह से सभी जगह वो पायलट खेमे के जीवाराम आर्य सिरोही में देख लीजिए, सभी जगह इसी तरह के लोग हैं जो पायलट खेमे से रहे हैं।
हम्म। ठीक बात है। हम्म।
तो क्या उन्हें बिल्कुल नजरअंदाज किया जाएगा या उनसे भरोसा लिया जाएगा कि हम अशोक गहलोत सरकार को चौथी बार रिपीट कराने के लिए समर्पित भाव से काम करेंगे।
हम्म।
एक बात आपने जो ये कही आईपीएल वाली, आईपीएल में पास का बड़ा लफड़ा चल रहा है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
पास लेने के लिए जो खेल और व्यवस्था से जुड़े हुए लोग हैं, जैसे कि क्रिकेट संघ है, उनको एंट्री नहीं मिल रही है।
हम्म। हम्म।
तो यह है कि एक एमएलए को फोन जाता है कि साहब चार पास जुगाड़ करवाइए, तो उनके लिए बड़ा संकट हो रहा है, पार्टी पदाधिकारियों के लिए।
ठीक ठीक है। हम्म, हम्म।
तो ये बड़ा कमाल खेल देखने को मिल रहा है।
और
दो तरह के लोग आईपीएल में जा रहे हैं, एक तो वो लोग जो पार्टी में प्रभाव रखते हैं या व्यवस्था में प्रभाव रखते हैं तो वो मैच देखने जा रहे हैं, और दूसरे वो लोग जा रहे हैं जिनको सरकार का विरोध करना है, पैसे देके जो जा रहा है ना वो वहां मोदी मोदी के नारे लगा रहा है, वो बांदीकुई को जिला बनाने की मांग कर रहा है।
हम्म। ठीक बात। ठीक है।
तो खेल जो है वो आईपीएल पूरे देश में हो रहा है, लेकिन rajasthan में लगी
एक सियासी रंग चढ़ा हुआ है आईपीएल पर, कमाल की बात है।
<laughs>
और मैं तो एक अगर गजब की बात कहूं तो इस बार तो पत्रकार लोगों में गजब की नाराजगी है कि पत्रकार भी पास का जुगाड़ नहीं कर पा रहे हैं। ये एक जी जी नहीं, ये बाकायदा rajasthan के मीडिया की एक न्यूज है कि इस बार पत्रकारों के बड़ा संकट है पास जुगाड़ करने का, और ये बाकायदा एक न्यूज़ पोर्टल पे।
अब जिन्हें जाना है वो बाकी इस बार वो एक प्रिविलेज मानते हैं लोग जाके वहां भी हम पास लेके गए हैं, ये मानसिकता अभी भी निकली नहीं है।
जी। जी। जी जी। तो ऐसा क्या हुआ इस बार की बड़ी मुश्किल से तो rajasthan
बीसीसीआई ने कुछ पासेस में कटौती की है कि जब वो इतना खर्चा कर रहे हैं, वो एक एमओयू कर चुके हैं, सिक्योरिटी अपनी होती है, सारी चीजें तमाम, तो फिर क्यों इस तरह के प्रिविलेज ज्यादा दिए जाएं, दिए, दिए जा रहे हैं पास, एक्स्ट्रा स्टैंड भी बने, वीआईपी स्टैंड भी बने, तो इसका मतलब कुछ क्षमता बढ़ाई गई है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म,
परंतु खेल ये है कि पूरे देश में एक अलग तरह का आईपीएल उस, उस जो पिच और उसके आसपास के अलावा खेला जा रहा है, ठीक है,
हम्म, rajasthan जी जी जी। ashok chandana, यहाँ तक कि जो मंत्री स्तर के लोग हैं वो बड़े प्रताड़ित दिख रहे हैं पॉलिसीज को लेके। आरसीए की जो पॉलिसी है, बीसीसीआई की जो पॉलिसी है, नाराज हो जाते हैं। अशोक गहलोत उनको गाड़ी में बिठा लेते हैं, फिर उनको साथ में ले जाते हैं, पॉपकॉर्न खाते हैं, गिले शिकवे दूर हो जाते हैं।
उसी स्टैंड पे बैठते हैं जिसको लेके विरोध था।
जी।
तो ये एक चल रहा है, लोग बड़ा आनंद ले रहे हैं इसका।
हम्म।
आईपीएल में पहले ये था पिछले साल तक कि मैच हुआ, जयपुर में तो बैन था, कोरोना के बाद बंद था, लेकिन मैच हुआ तो दूसरे दिन अखबार अब पढ़ना बंद हो गए थे कि आईपीएल में क्या हुआ होगा, क्योंकि रिजल्ट तो आपके सामने आ ही जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हाँ। हम्म, हम्म।
आप क्रिक इन्फो पे देख लेते हैं, आप तमाम तरह की एप्स पे देखते हैं, लेकिन इस बार आईपीएल के बाद जयपुर में अखबार जरूर पढ़ रहे हैं कि स्टैंड में दर्शक दीर्घा में क्या हुआ, किसने नारे लगाए, किसने होर्डिंग दिखाया, किसने क्या किया।
जी। जी।
तो बड़ा रोचक आईपीएल rajasthan में चल रहा है।
तो पूरा सियासी रंग आया आईपीएल पर चढ़ा हुआ है ये माना जाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
खैर dr kirodilal meena एक बार फिर से धरातल पे हैं, लगातार उनका धरना जारी है। मैं प्रदीप जी इससे पहले भी कई बार बात कहता रहा हूं कि क्या कारण है किरोड़ीलाल मीणा के मुद्दों पर भाजपा का जो संगठन है वो त्वरित प्रतिक्रिया नहीं देता, वो उसमें इन्वॉल्व नहीं होता, वो उसमें किरोड़ीलाल मीणा का, जबकि किरोड़ीलाल मीणा भाजपा के एक बहुत बड़े नेता हैं, पूर्वी rajasthan का बहुत बड़ा फेस है, ऐसे नेता हैं जो अपने पीछे एक बड़ा वोट बैंक रखते हैं, ऐसे नेता हैं जो मुद्दों की लड़ाई लड़ते हैं, लेकिन जब वो धरातल पर आते हैं उनकी खुद की एक फैन फॉलोइंग होती है, उनके खुद के कार्यकर्ता होते हैं और भाजपा पूरी तरह से किनारे कर लेता है। आप पिछला उदाहरण देखिए, वीरांगनाओं को उन्होंने जो मामला उठाया, उन्होंने मजबूर किया भाजपा संगठन को, तब तक भाजपा संगठन आ, उनसे दूरी बनाए रखा।
देखो, भाजपा के कुछ लोगों से इस कुछ लोगों के हमने ट्वीट्स देखे हैं, जैसे राजेंद्र राठौड़ ने किया है, cp joshi ने इस मुद्दे को लेकर ट्वीट किया है, पर जिस तरह से फील्ड में आना चाहिए उस तरह से वो नहीं आए हैं।
संगठन अपने इवेंट्स में बिजी है। हम्म, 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 जी,
भाजपा का एक पूर्व निर्धारित कार्यक्रम पूरे rajasthan में चल रहा है, पहली चीज तो, लेकिन ये मुद्दा इतना बड़ा है कि यहाँ आके अगर आप खड़े होते हैं, बिल्कुल सचिन
हम्म, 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 sachin pilot पहुंच जाते हैं, भाजपा का कोई नेता नहीं पहुंचता। आप इसे हम्म, आम आदमी पार्टी के लोग पहुंचते हैं,
जी जी बिल्कुल, इसको क्योंकि सारे लोग सारे लोग वहां नहीं जा रहे हैं, वो जो जो जन घेराव है, तो इसमें आप सही कह रहे हो, बिल्कुल पहुंचना चाहिए।
ठीक बात है, हाँ जी,
और एक ऐसा व्यक्ति जो सरकार के मंत्री की प्रताड़ना से आहत होकर सुसाइड कर लेता है, क्योंकि मैं आपको बताऊं कि जो ये हमारे यहाँ पे एक लॉ है, आईपीसी जिसमें कुछ चीजों का उन्मोचन है कि आप क्राइम करने में किस कई चीजों में, जैसे मान लीजिए कि गैर इरादतन हत्या हो गई तो इरादे को क्लियर करने के लिए आपको आधार बताने होते हैं कोर्ट में।
जी, हम्म, हम्म। हम्म हम्म। ठीक है। हम्म।
उसी तरह से ये जो सुसाइड है इसमें भी कुछ एविडेंसेस पे बात होगी।
ठीक है।
तो ये क्लियर एविडेंस है महेश जोशी के खिलाफ अगर उन्होंने नाम लिखा है तो। गैर इरादतन हत्या वाली में आप यह देखिए कि एक्सीडेंटल है तो आपने क्या उपाय किए थे उसे रोकने के लिए, किए या नहीं किए?
ठीक है।
आपने सुसाइड किया है तो आप लिख रहे हैं डाइंग डिक्लेरेशन आर्टिकल 32 जो है एविडेंस एक्ट का कि मैं इस वजह की, इस व्यक्ति की वजह से मर रहा हूं।
हम्म।
तो ऐसा, और पहले ये नैतिकता थी नेताओं में कि वो इस तरह इस्तीफा दे देते थे, निष्पक्ष जांच करवाते थे।
हम्म।
चूंकि यह प्रकरण दर्ज हो गया तो निश्चित तौर पर महेश जोशी को अगर लंबी राजनीति करनी है तो उन्हें उसी, चूंकि वो एक उस पार्टी से जहां के मंत्री, रेल मंत्री एक्सीडेंट पे इस्तीफा दे देते थे, परंतु वो दौर नहीं रहा।
हम्म। ठीक बात है। ठीक है।
लेकिन जनता का जो ये विद्रोह है ये कहीं ना कहीं कांग्रेस सरकार की विफलता का आधार थे।
नहीं, हम बात प्रदीप जी भाजपा संगठन पर कर रहे हैं। आखिर भाजपा संगठन क्यों डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा को लगातार लगातार सिलसिलेवार
नहीं, मैं यही कहना चाह रहा हूं, जैसे सचिन पायलट को कांग्रेस इग्नोर कर रहा है, पब्लिक लीडर जो अपने दम पे लीडर है, संगठन, अगर हम दर्शन पढ़ें तो संगठन का बेसिक आधार कमजोरी है।
हम्म। हम्म। ठीक बात है।
मानव समाज में संगठन बनाने की शुरुआत कमजोरी से हुई है कि कोई चीज अकेला व्यक्ति नहीं कर सकता तो संगठन बनाया जाता।
हम्म। हम्म। संगठन बना लो, ठीक
तो संगठन में भी ऐसे व्यक्ति नहीं चाहिए जो इंडिविजुअल अपने आप में एक ब्रांड बन जाए।
हम्म। ठीक बात है।
ये आधार हो गया है आज की राजनीति का, उससे कोई भी दल अछूता नहीं है। कांग्रेस में, बीजेपी में, सब जगह, आम आदमी पार्टी में भी तो यही रहा।
और मुद्दा, मुद्दा, बात मुद्दे की है, आप व्यक्ति पर मत जाइए।
हाँ हाँ,
किरोड़ीलाल मीणा जो मुद्दे उठाते हैं उनके मुद्दे वो मुद्दे होते हैं तो जन सरोकारों से संबंधित होते हैं।
उस सुसाइड नोट में किरोड़ीलाल मीणा का भी नाम है।
जो वो
उस सुसाइड नोट में उसने लिखा है कि किरोड़ीलाल मीणा मुझे न्याय दिलाएंगे।
हाँ।
एक मरते हुए व्यक्ति के मन में एक, एक चेहरा कौनता है कि जब वो सुसाइड नोट लिखता है तो वो किसका, वो अपने परिवार के लिए लिखता है और वो अपने आप को प्रताड़ित करने वालों के लिए लिखता है और वो उसके लिए लिखता है कि ये व्यक्ति मेरे परिवार को नाम न्याय दिला सकता है।
हम्म। हम्म, हम्म। कि ये नेता एक ऐसा है जो मेरे लिए आवाज उठा सकता। हम्म।
तो इस लेवल के नेतृत्व के लिए बहुत बड़ा बलिदान चाहिए, बहुत बड़ा संघर्ष चाहिए।
हमारी एक रिपोर्ट थी जबकि चुनाव नजदीक है।
और इसमें ज्यादातर जो rajasthan के दूसरे नेता हैं वो लगभग वो असफल वाली स्थिति है, क्योंकि अब जो बड़े स्तर पे नेता है लगभग सभी, लगभग 80% नेता ऐसे हैं जिनको अपने बेटों को राजनीति में सेट करना है।
ठीक है। हम्म। हम्म, हम्म।
वो लिस्ट मुख्यमंत्री से शुरू होती है और भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं पे आके पूरी ही नहीं होती, पूरी ही नहीं होती।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। फहरिस्त लंबी है, ठीक है।
आप ये देखिए, गजेंद्र सिंह खींवसर के बेटे ट्राई कर रहे हैं, दीपेंद्र सिंह शेखावत के बेटे कर रहे हैं, नरपत सिंह राजवी के कर रहे हैं, राजेंद्र राठौड़ के, लगभग सभी जो नेता हैं यही सूची का कांग्रेस में है।
हम्म। नरपत सिंह राव, राव राजेंद्र सिंह।
महेश जोशी के पुत्र ने उनकी हालांकि दरी ही खींच दी नीचे से, वो अलग स्थिति रही। लेकिन तमाम ये कोशिशें हैं कि भाई we the people of India constitution,
Amin Khan अपने बेटे के लिए टिकट मांग रहे हैं शिवसेन, ठीक है।
बिल्कुल
तो नहीं, मुद्दा ये है प्रदीप जी कि चुनाव बहुत ज्यादा नजदीक है। हमारी एक रिपोर्ट है, thinQ360 की एक बड़ी रिपोर्ट है कि पूर्वी rajasthan में क्या भाजपा दिगंबर सिंह की कमी को महसूस कर रही है। पूरे पूर्वी rajasthan में भाजपा के पास में एक भी छत्रप नहीं है सिवाय किरोड़ीलाल मीणा के, जो अपने पीछे वोट बैंक ला सकता है, जबकि कांग्रेस के पास में उन्नीस सौ बावन से लेकर 2023 तक छत्रपों की एक बड़ी फहरिस्त है। तो जहां संगठन के तौर पर भी, धरातल के तौर पर
बीजेपी एक ही चेहरे के ऊपर चुनाव लड़ती है और लड़ेगी, जैसा क्लियर है।
हम्म, ठीक है,
जैसे ही बीजेपी ने क्षत्रप शुरू किए, vasundhara raje, किरोड़ीलाल मीणा, ये बीजेपी में ऐसे नाम हैं जिनके पीछे भीड़ आती है, तो वो नहीं चाहिए।
हाँ, हम्म, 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 छत्रप है ये, हम्म, ठीक है।
आज की पॉलिटिक्स ये कह रही है।
आप देखिए, amit shah आते हैं वहां किरोड़ीलाल मीणा को एक साथ किनारे कर दिया जाता है, उन्हें बुलाया नहीं जाता, वो वहां स्वागत।
लेकिन किरोड़ीलाल मीणा जब नेशनल पीपल्स पार्टी में गए तो उन्होंने चुनाव जीता, तो वो चुनाव जीतने में उनके संकट नहीं है, लेकिन यह है कि संगठन किसी व्यक्ति को अपने से बड़ा नहीं बनाना चाहता।
हम्म, ठीक बात,
ये मौजूदा राजनीति की हकीकत है और इसे लोग कैसे स्वीकारते हैं देखने वाली बात है।
बहुत सारे मुद्दों पर आ, वरिष्ठ पत्रकार प्रदीप बीदावत के साथ में हमने चर्चा की। कल जैसे ही rajasthan की सियासत का मौसम बदलेगा आपके साथ चर्चा में फिर से जुड़ेंगे। rajasthan से जुड़े तमाम मुद्दों को जानने और समझने के लिए जुड़े रहिए thinQ360 के साथ। धन्यवाद।